आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, एक ड्राफ्ट प्रिपेयर किया गया है water सप्लाई के लिए, drinking water supply के लिए। इस ड्राफ्ट में है क्या हम देखेंगे। दिल्ली के लिए है ये, मैंडेटरी नहीं है, अब इसको लागू नहीं किया गया है। बीआईएस ने इसको, इस ड्राफ्ट को पब्लिश किया है और काफी बेहतरीन चीजें इसमें लिखी हुई हैं। Water को कैसे हम सप्लाई कर सकते हैं, कैसे water ऑडिट होगा, ये सब कुछ इसमें बताया गया है। यहां तक कि मीटर्स भी लगाए जाएंगे, ये भी बोला गया है। इससे अच्छी बात हो ही नहीं सकती, क्योंकि इतनी ज्यादा वेस्टेज होती है पानी की कि मैं क्या करूं, अच्छा नहीं लगता है। क्योंकि पानी अब ऐसा हो गया ना कि आने वाले समय में पानी के लिए बहुत मुश्किल होने वाली है। दिल्ली में एक बहुत बेहतरीन अभी डिस्कवरी पर डॉक्यूमेंट्री आने वाली की आ गई है कि दिल्ली में water क्राइसिस जो है वो कितनी खतरनाक होती जा रही है और आने वाले समय में भारत के बहुत शहरों में शायद पानी ना हो। ये कड़वी सच्चाई है, ये नीति आयोग ने भी बोला है। तो हम देखेंगे इस लेक्चर में इन सारी चीजों को। UPSC के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं दोस्तों, आप इसको अवेल कर सकते हैं। इकतीस अगस्त तक ही अब ऑफर है। सिरर्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है और ट्विटर पे ये मेरी आईडी है, दोनों ही जगह आप सवाल पूछिए। साथ ही साथ मेरा टेलीग्राम चैनल है, अभी इसमें 9.7 के सब्सक्राइबर हैं, तो आप यही वाला चैनल ज्वाइन करिएगा। तो bureau of Indian standard BIS जो कि स्टैंडर्ड्स को देखती है, उसने एक ड्राफ्ट प्रिपेयर किया है कि पाइप्ड drinking water का सप्लाई सिस्टम कैसा हो, और उसने एडवाइस देखी है, मतलब दिल्ली जल बोर्ड जो है, water यूटिलिटी जो है, वो भी इस पे कमेंट कर सकती हैं, बता सकती हैं, प्रतिक्रिया दे सकते हैं कि कैसा ड्राफ्ट है, कोई चेंज होगा कि नहीं, ये बताया है। अब ऐसा है दोस्तों कि drinking water supply quality management system requirement for piped drinking water supply service, ये इस ड्राफ्ट का नाम है। और ड्राफ्ट बनाया किसने है? बीआईएस ने, public drinking water supply services sectional committee. ये तो ड्राफ्ट की बात हो गई दोस्तों, लेकिन इस ड्राफ्ट में बहुत बहुत अच्छी चीजें लिखी हुई हैं। अब आपको पता ही है कि हमारा जो एक मिशन है 2024 तक रूरल में अगर हम बात करें टैप water की, जो नल से पानी आता है, सारे गांव में 2024 तक नल से पानी आना चाहिए, जिसको हमने बोला है जल जीवन मिशन, कि 2024 तक सबको पानी दो। अब दिल्ली में भी आपको पता ही है कि स्लम एरियाज है, वहां पे भी काफी दिक्कतें हैं पानी की। अगर बात करते हैं, गर्मी आती है तो दिक्कतें शुरू हो जाती है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे हैंडल करना है ये इस ड्राफ्ट में लिखा हुआ है। और यहां पे जो पाइप्ड water सिस्टम है इसको ज्यादा यूनिफॉर्म करने की कोशिश की है, स्पेशली जो रूरल और अंडर डेवलप्ड एरियाज हैं, जहां पे जो वेरियस गवर्नमेंट ऑर्डर्स और सर्कुलर जो है वो अभी काम कर रहे हैं। ठीक है, अब दोस्तों इस ड्राफ्ट में क्या बोला गया है? इस ड्राफ्ट में सबसे पहले तो यह बोला गया है कि water सप्लाई या water यूटिलिटी, आपको पता ही है कि water को सप्लाई करने के लिए भी संस्थाएं हैं।
कैसे water सप्लायर या फिर water यूटिलिटी यूटिलिटी जो है वो काम करेगी, कैसे उसको स्टैब्लिश किया जाएगा, ऑपरेट किया जाएगा, मेंटेन किया जाएगा और इंप्रूव किया जाएगा। Piped drinking water supply service को कैसे हम और अच्छा बना सकते हैं। पाइप से आता है ना और उसके बाद आपके नल में आता है और आप नल से पानी भरते हैं, है कि नहीं? तो ये प्रोसेस सबसे पहले शुरू होगा, कहां से पानी उठा रहे हो, water सोर्स क्या है। देखो सिंपल सी बात है ना, water सोर्स क्या तीन ही हो सकते हैं। या तो आप नदी से सीधा पानी लो, आप समुद्र का पानी तो पी नहीं सकते, नदी से सीधा पानी लो, या फिर जो ग्राउंड water जो इस समय सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स है, हम जो ज्यादातर अपने पानी की आपूर्ति है वो ग्राउंड water से आप टुल्लू चलाते हैं, नीचे पानी है वो ऊपर आ जाता है। लेकिन अब दोस्तों ग्राउंड water कम होता जा रहा है इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से। मैंने बहुत सारे इस पे लेक्चर्स लिए हैं, आप देखिएगा। ग्राउंड water जो है वो कम हो रहा है और एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है पानी का ग्राउंड water, नीचे से पानी आता है, ठीक है, जमीन के नीचे, भैया जमीन के नीचे पूरा समुद्र चल रहा है तो नीचे से पानी आता है। दूसरा सोर्स आपका नदी, सीधा नदी से पानी ले लो। नदी से पानी आप दिल्ली में नहीं ले सकते क्योंकि यमुना की हालत आपको पता ही है, दिल्ली का पानी बहुत बहुत ज्यादा खराब है। दिल्ली का पानी और दिल्ली की हवा खराब होती जा रही है। अगर आप मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी की बात करें तो दिल्ली आएगी, और वहां का पानी भी देखिए, वहां पे लोगों को कितनी प्रॉब्लम होती है। मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स भी दिल्ली में रहते हैं, पानी की वजह से उनको बहुत, किसी के बाल झड़ रहे हैं, किसी की स्किन में प्रॉब्लम। तो ये तीसरी चीज है कि या तो लेक हो, स्ट्रीम हो या फिर रिजर्वायर हो, तो वहां से आप पानी लेंगे। यही तीन सोर्सेज हैं। तो सबसे पहले ड्राफ्ट कहता है कि पानी का सोर्स क्या होगा, ग्राउंड water होगा, रिवर, स्ट्रीम या फिर रिजर्वायर होगा, कहां से हम पानी ले रहे हैं। उसके बाद बता, इसमें ड्राफ्ट में यह बोला गया है कि जो drinking water है वो BIS मतलब इंडियन स्टैंडर्ड 10500 जो कि BIS ने ही डेवलप किया है, इसके तहत काम करेगा। मतलब ट्रीटमेंट जो होगा ना drinking water का। अच्छा, BIS 1050 का मतलब क्या है? देखिए लिमिट्स होती हैं। हम पानी तो पी रहे हैं, घर में पानी आ रहा है, लेकिन पानी में कितनी ज्यादा इंप्योरिटी है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर उसमें ज्यादा मेटल्स होंगे, आपको पता ही है कैंसर भी मेटल की वजह से ही होता है ना, कैंसर हो गया, कॉलरा हो गया, और बहुत सारी बीमारी जो है वो मेटल्स की वजह से होती है, बैक्टीरियाज गंदे पानी में पनपते हैं। तो ये बताता है कि कितने सारे हेवी मेटल जैसे आर्सेनिक जो कि खतरनाक होता है, कैंसर, अदर पैरामीटर्स जैसे pH value, pH value water कितना एसिडिक है, पता है ना, पीएच स्केल होता है 14 तक, 7 से नीचे एसिडिक और 7 से ऊपर जाएंगे तो बेसिक, तो water तो बेसिक है ना, तो जितना ऊपर हो उतना अच्छा, 7 जो है वो आइडल होता है, ठीक है। जो पीएच ऑफ water होता है ना 7, तो यहां पे जो पीएच वैल्यू है water की वो कितनी है, उसकी टर्बिडिटी कितनी है, टीडीएस आपने अक्सर सुना होगा जब आप आरओ खरीदते हैं, टोटल डिसॉल्व्ड सॉलिड्स, आपके पानी में कितने सॉलिड्स हैं, यानी कि कितने मेटल्स हैं, कितने सॉलिड्स डिसॉल्व हैं, ये देखा जाता है। तो उसमें टीडीएस कितना है, कलर कैसा है, अडर कैसा है, ठीक है। तो ये सारे पैरामीटर्स हैं जो कि 10500 के अंदर आते हैं और इसको बीआईएस ने डेवलप किया है। तो अब बीआईएस कह रही है कि अभी जो water का ट्रीटमेंट होगा हम इसी के ही हिसाब से काम करेंगे कि water में कितने हेवी मेटल्स हैं, पीएच क्या है, टर्बिडिटी, कलर, अडर, ये सब देखेंगे हम। समझ रहे हैं? हालांकि ये मेंशन नहीं करता है कि water यूटिलिटीज water को कैसे ट्रीट करेंगी, लेकिन प्रोसेस को बताता है। और प्रोसेस किस हिसाब से चलेगा? इंडियन स्टैंडर्ड 10500 जो कि आपके सामने दिया हुआ है। फिर बताया गया है कि जो water यूटिलिटीज है, मैनेजमेंट है जो water यूटिलिटी का है, जो पानी सप्लाई करने वाला है, कस्टमर के लिए वो काम करेगा और वो अकाउंटेबल भी होगा। यानी कि यहां पे पहली बार water यूटिलिटीज को अकाउंटेबल ठहराया जाएगा इस ड्राफ्ट के तहत। कस्टमर फोकस होगा, क्वालिटी सर्विस, क्वालिटी कैसी है, आप जो सर्विस दे रहे हो उसकी क्वालिटी कैसी है, water की क्वालिटी कैसी है, water ऑडिट तक होगा। Water ऑडिट से मैं आपको एक और चीज बताता हूं कि इस ड्राफ्ट में एक कंसेप्ट है डीएमए, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, सुनिएगा। दो चीज मैं बताता हूं। डीएमए मतलब डिस्ट्रिक्ट मीटरिंग एरिया, ये अडॉप्ट किया जाएगा जहां पे पॉसिबल होगा। डिस्ट्रिक्ट मीटरिंग एरिया का मतलब यह है कि वो कंसेप्ट जहां पे हम लीकेज को कंट्रोल कर सकते हैं। आप समझ रहे हैं? एक्चुअली होता क्या है कि कई बार water का लीकेज होता है जिससे water वेस्ट हो जाता है। देखिए इस ड्राफ्ट में कोशिश ये की गई है कि एक तो क्वालिटी सर्विस दी जाए, दूसरी water के वेस्टेज को रोका जाए। तो उसमें एक डीएमए इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। देखो होता क्या है कि जो water नेटवर्क है, water नेटवर्क को हम नंबर ऑफ सेक्टर्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। ये बहुत बड़ा water नेटवर्क है और इसको हम नंबर ऑफ सेक्टर्स में डिवाइड करेंगे, जिसको बोला जाता है डीएमए। और इन्हीं नेटवर्क से लीकेज होती है। ये जो water नेटवर्क है ना, इससे water कभी-कभी लीक होता है, इसी को हमको कंट्रोल करना है, ठीक है। अब, अब हम इसको कंट्रोल कैसे करेंगे? फ्लो मीटर हम इसमें इंस्टॉल करने वाले हैं। तो सबसे बड़ी चीज ये है, फ्लो मीटर हम इसमें इंस्टॉल करेंगे। फ्लो मीटर, ताकि ऐसा तो नहीं कि कहीं water लीक हो रहा है, कहीं पे भी मीटर बता देगा, मीटर है, मीटर से पता लग जाएगा कितना water लीक हुआ है। जैसे ही पता चले तुरंत उस लीकेज को, जहां पे भी लीकेज है उसको फिक्स कर दो। दूसरी चीज ये है दोस्तों, यहां पे बल्क water मीटर्स की भी बात की गई है। वाटर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में water एडिट होगा ना, मैंने अभी बताया ये water ऑडिट, water ऑडिट भी किया जाएगा, ठीक है, कि कितना water, water कितना पानी भेजा है और कितना कंज्यूम किया है। तो water ऑडिट कैसे होगा, मीटर इसके लिए चाहिए। तो यहां पे बल्क मीटर की सुविधा भी उपलब्ध होगी, यह भी ड्राफ्ट कहता है। बल्क मीटर मतलब क्या, इंडिविजुअल मीटर नहीं, जैसे बिजली का मीटर आपके घर में लगा हुआ है, हर घर में इनफैक्ट लगा हुआ है, तो वो तो इंडिविजुअल हो गया, वो नहीं होगा। बल्क मतलब हो गया कि जैसे मान लीजिए कि अगर बिजली की बात करें, एक एग्जांपल दे रहा हूं कि 20 घर हैं और 20 घरों का एक मीटर हो, समझ रहे हैं, वो बल्क। तो ऐसे ही क्या होगा कि जितने भी घर हैं उनका एक मीटर, जिसको बल्क मीटर बोला जाएगा, तो बल्क मीटर की सुविधा भी इसमें दी जाएगी ताकि water ऑडिट जो है वो प्रॉपर तरीके से हो सके। ऑटोमेटिक मीटर की भी सुविधा दी जाएगी ताकि ये जो मीटर हो ये ऑटोमेटिक हो, अपने आप चलता रहे। अब दोस्तों यहां पे क्या होता है कि मीटर को टैंपर भी किया जा सकता है, तो ऐसे मीटर बनाए जाएंगे ताकि टैंपरिंग ना हो सके, पब्लिक को डायरेक्ट एक्सेस होगा ही नहीं, ताकि मीटर में छेड़छाड़ ना की जा सके। जहां मीटर लगेगा वहां तो फिर सरकार का डंडा चलेगा। अब मीटर आप समझ ही गए हैं कि हमने water कितना भेजा है और कितना यूज कर रहे हैं। कुछ लोग बदमाशी करते हैं, आप देखते हैं ना कि water पानी बहता रहता, बिना बात के पानी बह रहा है, पानी की कमी और बिना बात के सड़क धो रहे हैं, कार धो रहे हैं, तो ये अगर अब वेस्टेज हुई ना तो फिर तो दिक्कत हो सकती है, ठीक है। तो उसमें water मीटर water ऑडिट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, समझे। तो ये उसके बाद फिर क्या है, अच्छा ये मैंने आपको बता दिया कि पहले तो क्या होगा, रॉ सोर्स ढूंढा जाएगा कि water कहां से उठा रही है, जो यूटिलिटीज है वो water कहां से उठा रही है। उसके बाद water को ट्रीटमेंट प्लांट में पंप किया जाएगा और फिर इसको ट्रीट किया जाएगा। पानी ऐसे ही आता है, ऐसा नहीं है कि सीधा नदी से उठा के आपके घर में आ गया, बिल्कुल भी नहीं। पानी को पहले ये जो water यूटिलिटीज होती है, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम ऐसा ही होता है कि पहले water को ट्रीट किया जाता है ताकि पीने लायक तो बनाए, और उसके बाद फिर एक्सेप्टेबल ड्रिंकिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से जो मैंने अभी आपको बताया उसके हिसाब से इसको ट्रीट किया जाएगा और फिर water को प्लांट से छोड़ा जाएगा। अब जब water को छोड़ेंगे, घरों से आने पे, घर, घरों में आने से पहले रिजर्वायर्स होंगे, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में रिजर्वायर्स होंगे ताकि water को स्टोर किया जा सके, और उन रिजर्वायर्स में डिसइंफेक्शन फैसिलिटीज होंगी, क्लोरीन डाला जाएगा, जो भी जिस तरीके से ये water को ट्रीट करे वो तो उनके ऊपर डिपेंड करेगा, लेकिन पानी घर में आए तो साफ सुथरा आए, उसमें कोई प्रॉब्लम ना हो, यह सुनिश्चित किया जा रहा है। तो घर में आने से पहले जहां पानी स्टोर होगा प्रॉपर डिसइंफेक्ट उसको किया जाएगा ताकि कंटामिनेशन ना हो किसी भी स्टेज पे, समझे। पंपिंग स्टेशंस लगाए जाएंगे। कई बार ऐसा होता है कि जब हमारे घरों में पानी आता है बहुत स्लो आता है, तो इसको बूस्ट करने के लिए पंपिंग स्टेशंस लगाए जाएंगे ताकि एडिक्वेट प्रेशर बना रहे। पंप करेंगे, अच्छा पंप करेंगे तो water का फ्लो भी बढ़िया आएगा। देखो ऐसा होता है ना कि जब water आधे घंटे पानी आना है, आधे घंटे ज्यादातर टाइम लिमिट ही होती है, सुबह शाम, ठीक, पानी आना है आधे घंटे, आपने नल खोला बहुत धीमे आ रहा है, पानी भर ही नहीं पाएगा। आप आधे घंटे के लिए नल भी खुला हुआ है और पानी भी नहीं आ रहा है या बहुत धीमे आ रहा है, तो ये प्रॉब्लम है ना। बढ़िया है पंपिंग स्टेशन लगा दो, आधे घंटे में, आधे घंटे क्या, जो काम आपका आधे घंटे में होगा वो पांच दस मिनट में हो जाएगा, पूरे घर का पानी भर जाएगा और टंकी भी भर जाएगी। भैया खुश, जब टंकी भरती है ना तो हम लोग बड़ा खुश होते हैं, जो मिडिल क्लास लोग हैं, अरे भैया टंकी भर गई, चलो हमको काफी अब अच्छा लगा, है कि नहीं, क्योंकि पानी के बिना तो जीवन बेकारी है। ये सारी चीजें, वाल्व्स, मीटर्स लगाए जाएंगे, ये सब कुछ लगाया जाएगा, पूरे डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में इंस्टॉल किए जाएंगे, इसको कंट्रोल डिवाइसेस होंगे ताकि water ऑडिट्स अच्छे से किया जा सके। water ऑडिट्स के लिए तो एनीवे मीटर ही लगाया जाएगा। उसके बाद ये ड्राफ्ट बताता है कि हर चार घंटे पे सैंपलिंग भी होगी, ठीक है। ट्रीटमेंट प्लांट जो है ना, सैंपलिंग की जाती है ताकि क्वालिटी बनी रहे।
तो इसको water की सैंपलिंग भी होगी और डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में हर आठ घंटे और चार घंटे पे सैंपलिंग किया जाएगा। आप समझ रहे हैं, ताकि प्रॉपर तरीके से water को डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके। फिर उसके बाद चलो ये तो मैं आपको बता ही चुका हूं कि किस तरीके से water ऑडिट होगा। ऑडिट समझते हैं ना कि अरे सिंपल सी बात है यार, हमने water कितना सप्लाई किया, प्लांट कितना water दे रहा है और कितना कंज्यूम कर रहे हो आप। अब अगर हम एक सीमित क्वालिटी में water दे रहे हैं और ज्यादा कंज्यूम कर रहे हो आप, ठीक है, यानी कि ज्यादा अगर रीडिंग आ रही है तो इसका मतलब कुछ गड़बड़ है, ठीक है। तो इस तरीके से water ऑडिट होगा और water ऑडिट जो है साल में चार बार किया जाएगा क्वार्टरली बेसिस पर, हर तीन तीन महीने पे, ताकि water को का लॉस ना हो। Water पानी बहता रहता है ना बिना बात के, अब पानी बहेगा water भी वेस्ट है जो कि मीटर तुरंत रीड कर लेगा और फिर जो भी कार्रवाई की जाएगी वो करेंगे। हालांकि ड्राफ्ट अभी इसकी तो बात नहीं करता है, लेकिन जाहिर सी बात है कि जब इसको लागू किया जाएगा, अभी तो ये लागू नहीं है, अभी तो खाली आप पढ़ लीजिए इसको, ठीक है, अभी तो यहाँ पे पूछा ही गया है, लेकिन जब ये लागू होगा तब तो मजा आएगी। तो अगर 100 परसेंट water सप्लाई हो रहा है तो हमको 15 परसेंट तक, मैक्सिमम 15, थोड़ा बहुत तो लॉस होगा ही, इंपॉसिबल है लॉस ना हो, लेकिन 15 परसेंट तक लॉस है तो चलेगा, ठीक है। और ये जो water यूटिलिटीज है, इनको ये भी बोला गया है कि आप सर्वेज भी कंडक्ट करवाएंगे। आप जिन लोगों को पानी भेज रहे हो उनका भी सर्वे आप करवाएंगे, कंज्यूमर को आप पूछो जाके और उनका फीडबैक लो ताकि आप अपनी सर्विस जो है वो अच्छा कर सके। तो ये ड्राफ्ट बोल रहा है, लेकिन मुझे इस ड्राफ्ट की सबसे अच्छी चीज ये लगी, मीटर्स लगाए जाएंगे। आपको क्या अच्छा लगा जरूर मुझे बताइए। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.